उप तहसीलदार की श्रेणी में पदोन्नति के प्रस्ताव दो वर्ष से अधिक समय से मंत्रालय में लंबित है। इसके अलावा राज्य सरकार अन्य मांगों की अनदेखी कर रही है, जिसके चलते राज्य के राजस्व कर्मचारी संघ ने विभिन्न चरणों में आंदोलन का आह्वान किया है। उप तहसीलदार के पद पर शीर्ष लिपिकों और बोर्ड अधिकारियों की पदोन्नति की प्रक्रिया को बनाए रखा जाना चाहिए। उन्हें उप तहसीलदार के पद पर पदोन्नत किया जाना चाहिए। यह आंदोलन सात अन्य मांगों को लेकर था।
आंदोलन के पहले चरण में 21 मार्च को डाइनिंग एरिया में धरना प्रदर्शन किया गया। काम 23 मार्च को चिपचिपे रिबन से किया गया था। 28 मार्च को एक दिवसीय सांकेतिक हड़ताल का आज तीसरा दिन है। इससे एक कार्यालय की एक मजेदार तस्वीर सामने आई, जहां केवल अधिकारी मौजूद थे। आंदोलन में जिला कलेक्टर, छह अनुमंडल पदाधिकारी और 12 तहसील कार्यालयों के सभी चपरासी, राजस्व सहायक, आला लिपिक, चालक एवं पदोन्नत उप तहसीलदार उपस्थित थे। अमोल गवारे तालुका अध्यक्ष डीके वाके महासचिव निमेश तोड़साम ने कहा कि मांगे पूरी नहीं होने पर 4 अप्रैल से अनिश्चितकालीन हड़ताल अनिवार्य है। चंदू प्रधान ने स्पष्ट किया कि आंदोलन का आयोजन संभागीय कार्यकारी अध्यक्ष अमोल गवारे, जिला अध्यक्ष चंदू प्रधान, जिला कार्यकारी अध्यक्ष वनिशम यरमे, प्रभारी महासचिव गौरीशंकर ढेंगे, कोषाध्यक्ष विशाल खराताड़े, आयोजक अल्पेश बारापात्रे के मार्गदर्शन में किया गया था। गढ़चिरौली जिले के पूरे राजस्व कर्मचारियों ने आंदोलन का अनायासी प्रतिक्रिया व्यक्त की और प्रतीकात्मक एक दिवसीय हड़ताल शत प्रतिशत सफल रही। चामोर्शी से INBCN NEWS के लिए बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।